हेलो, आज की वीडियो में हम बात करेंगे how to create product in WooCommerce. Okay, तो चलते हैं अपने Wordpress डैशबोर्ड की तरफ। प्रोडक्ट्स के अंदर ऐड न्यू प्रोडक्ट के ऊपर क्लिक करता हूँ मैं। अब पहले हम वो सिंपल स्टेप जो बेसिक स्टेप्स हैं वो हम पहले आ, समझ लेते हैं कि कैसे कैसे वर्क करता है, क्योंकि ये बेसिक स्टेप जो है वो सेम रहेंगे चाहे हम जिस तरीके का भी प्रोडक्ट क्रिएट करते हैं उसके लिए। ठीक है, तो पहले हम वही डिस्कस कर लेते हैं, उसके बाद हम सिंपल प्रोडक्ट डाटा पे जो है वो बात करेंगे, प्रोडक्ट डाटा के ऊपर। ठीक है, जिसमें मल्टीपल टाइप ऑफ प्रोडक्ट्स हमारे बनते हैं। ठीक है, तो बेसिक सेटिंग्स हम पहले देख लेते हैं। तो पहले हमें क्या करना है, प्रोडक्ट नेम ऐड करना है, तो मैं प्रोडक्ट नेम ऐड कर देता हूँ टी शर्ट। ठीक है, अब इसका मैं डिस्क्रिप्शन एडिट कर देता हूँ। ठीक है, उसके बाद मैं जाता हूँ शॉर्ट डिस्क्रिप्शन में, एक शॉर्ट डिस्क्रिप्शन मैंने एडिट कर दिया इसका। उसके बाद हम जाते हैं राइट साइड में, जहाँ से हम पब्लिश कर सकते हैं प्रोडक्ट को। ठीक है, उसके बाद आता है प्रोडक्ट इमेज। अगर मेरे को प्रोडक्ट इमेज मेरे को प्रोडक्ट के लिए डालनी है तो मैं कहाँ से डालूंगा, थंबनेल जो मेरे को प्रोडक्ट के लिए डालना है, तो मैं यहाँ से सेट प्रोडक्ट इमेज पे क्लिक करूँगा। ठीक है, एक इमेज मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ और इसको सेट प्रोडक्ट इमेज कर देता हूँ। नेक्स्ट प्रोडक्ट गैलरी है, आप मल्टीपल इमेजेस जो है वो इस प्रोडक्ट से रिलेटेड यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है प्रोडक्ट कैटेगरी। आप प्रोडक्ट कैटेगरी बना भी सकते हो अगर आपको न्यू कैटेगरी बनानी है, अदरवाइज आप बनी हुई कैटेगरी यहाँ से यूज़ कर सकते हो। ठीक है, प्रोडक्ट कैटेगरीज के लिए आप ये वाला ऑप्शन भी यूज़ कर सकते हो। यहाँ से आप कैटेगरीज बना के आपको ये कैटेगरीज यहाँ डिस्प्ले हो जाएंगी सारी, और यहाँ से आप उसको चूज़ कर सकते हो। ठीक है, सेम प्रोडक्ट टैग के लिए आता है। ठीक है, तो अगर मेरे को प्रोडक्ट टैग बनाना है नया, तो मैं यहाँ से प्रोडक्ट टैग नाम ऐड करके उसको ऐड कर दूंगा, जिससे प्रोडक्ट टैग क्रिएट हो जाएगा। साथ में अगर मेरे को मोस्ट यूज टैग अगर यूज़ करने हैं यहाँ से, तो मैं सिंपली क्लिक करके जो है मोस्ट यूज टैग यहाँ मेरे को डिस्प्ले हो जाएंगे, मैं उन पर क्लिक करके उसको ऐड कर सकता हूँ। ठीक है, तो ये जो थी वो बेसिक सेटिंग्स थी जो हर प्रोडक्ट के लिए हर बार जो है वो सेम रहेगी। ठीक है, और इसके साथ मैं जो है वो प्रोडक्ट पब्लिश कर देता हूँ। हम एक बार ओवरलुक देख लेते हैं प्रोडक्ट कैसा हमारे पास डिस्प्ले होता है। ठीक है, तो मेरे पास प्रोडक्ट का जो फोटो है वो डिस्प्ले हो गया, उसका नाम आ गया, उसका शॉर्ट डिस्क्रिप्शन आ गया, कैटेगरी, उसका टैग मेरे पास आ गया। ठीक है, डिस्क्रिप्शन मेरे पास यहाँ आ गया, और रिव्यूज़ के लिए मेरे पास एक टैब आ गया। ठीक है, तो अब इसमें जो मेरे पास नहीं आया वो प्रोडक्ट का प्राइस नहीं आया, ठीक है, उसके एट्रीब्यूट्स नहीं आए। ठीक है, तो बहुत सारी चीज़ें जो है वो अभी मिसिंग है, तो उसके ऊपर हम अब काम करते हैं। तो सबसे पहले हम आ जाते हैं सिंपल प्रोडक्ट के ऊपर। ठीक है, प्रोडक्ट डाटा में सिंपल प्रोडक्ट, इसमें आपको चार तरह के प्रोडक्ट देखने को मिलते हैं, ये आपको स्क्रीन पे दिख रहे होंगे।
तो सबसे पहले बात होती है सिंपल प्रोडक्ट की, ठीक है। सिंपल प्रोडक्ट के अंदर हमारे पास मल्टीपल ऑप्शन है, जनरल का है, इन्वेंट्री का है, शिपिंग का है, लिंक्ड प्रोडक्ट का है, एट्रीब्यूट्स है, ठीक है, एडवांस है और गेट मोर ऑप्शंस है, ठीक है। और साथ में हमें इधर को भी दो ऑप्शन देखने को मिलते हैं, वर्चुअल और डाउनलोडेबल। ओके, इसके बारे में हम बाद में बात करेंगे, ठीक है। तो हम शुरू करते हैं जनरल के साथ। जनरल में हमें क्या करना है, सबसे पहले मैं रेगुलर प्राइस ऐड करूंगा कि जो मेरा प्रोडक्ट का रेगुलर प्राइस है वो क्या रहेगा, ठीक है। वो मैंने ऐड कर दिया वन नाइन्टी नाइन रुपीज़। अब इसके ऊपर मैं एक सेल प्राइस ऐड करता हूँ, ठीक है, कि सेल अगर वो प्राइस सेल प्राइस कैसे डिस्प्ले होगा, ठीक है, कितना सेल प्राइस डिस्प्ले होगा। वन नाइन्टी नाइन एक रेगुलर प्राइस डिस्प्ले होगा, उसको कट करके एक सेल प्राइस डिस्प्ले होगा जो है वन फोर्टी नाइन, ठीक है। अब ये सेल प्राइस जो है मैं शेड्यूल भी कर सकता हूँ कि इतने से इतने दिन के बीच में ही या इतने से इतने डेट के बीच में ही जो ये सेल प्राइस जो है वो डिस्प्ले हो, उसके बाद ना हो, ठीक है। तो अगर मेरे को उसको शेड्यूल करना है तो मैं यहाँ से कर सकता हूँ, यहाँ से मैं डेट चूज़ कर लूँगा और मेरा जो है वो सेल प्राइस उस ड्यूरेशन के बीच में, उन डेज के बीच में जो है वो डिस्प्ले होगा, ठीक है। उसके बाद है टैक्स स्टेटस, कि टैक्सेबल रखना है या सिर्फ शिपिंग ओनली रहेगी या कोई भी नहीं रहेगा, ठीक है। तो मैं प्रोडक्ट को जो है वो टैक्सेबल बना देता हूँ। तो प्रोडक्ट के ऊपर उसके बाद आता है टैक्स क्लास, कि प्रोडक्ट के ऊपर जो टैक्स स्टेटस में हमने टैक्सेबल रखा तो वो टैक्स जो लगेगा वो कौन सी क्लास के अंडर लगेगा, तो मैंने रखा है स्टैंडर्ड, ठीक है। मल्टीपल क्लासेस मैंने आपको बताया था कि आप बना सकते हो टैक्स से रिलेटेड, उसके लिए मैंने वीडियो भी बना रखी है, आप देख सकते हो उस वीडियो को भी, ठीक है। तो आप मल्टीपल क्लासेस जो है वो टैक्स के लिए बना सकते हो। तो मैं स्टैंडर्ड क्लास के अकॉर्डिंग जो है वो टैक्स रखूँगा, ठीक है। उसके बाद मैं जाता हूँ इन्वेंट्री के ऊपर। इन्वेंट्री में सबसे पहले आ जाता है एसकेयू। तो एसकेयू आप अपने अकॉर्डिंग जो है वो एक यूनिक आइडेंटिटी जो है वो अपने प्रोडक्ट को आप दे सकते हो। तो यहाँ आप कोई भी एसके, एसकेयू आप डाल सकते हो, ठीक है। उसके बाद है मैनेज स्टॉक। मैनेज स्टॉक में आपको स्टॉक को मैनेज करने का जो है वो ऑप्शन मिल जाता है कि कितनी क्वांटिटी आपके पास प्रोडक्ट की पड़ी है। मैं लिख देता हूँ hundred. Okay, allow back orders. Back orders मतलब अगर आपका प्रोडक्ट जो है वो आउट ऑफ स्टॉक भी है तब भी आप कस्टमर को अलाउ करते हैं कि वो उसको परचेज कर सकता है, ठीक है। तो अगर आपको डू नॉट अलाउ करना तो आप डू नॉट अलाउ करेंगे। अगर आपको अलाउ करना है बट आप कस्टमर को नोटिफाई करना चाहते हैं साथ में, तो आप ये वाला ऑप्शन चूज कर सकते हैं। या आप सिंपली अलाउ करना चाहते हैं, उसको कोई नोटिफाई नहीं करना चाहते, तो आप सिंपली अलाउ पे क्लिक कर दीजिए। मैं डू नॉट अलाउ चूज करके छोड़ देता हूँ, ठीक है। उसके बाद है लो स्टॉक थ्रेशोल्ड, ठीक है। तो मैं चाहता हूँ कि जब मेरा प्रोडक्ट जो है, ये प्रोडक्ट की क्वांटिटी दस पहुँच जाए, कि दस ही रह गया मेरे स्टॉक में, तो मेरे को जो है एक ईमेल नोटिफिकेशन आ जानी चाहिए कि जो मेरा प्रोडक्ट है वो लो स्टॉक में है और मेरे को इसको रीस्टॉक करने की ज़रूरत है, ठीक है। तो मैं इसको यहाँ से सेट कर दूंगा कितनी क्वांटिटी के ऊपर मेरे को लो स्टॉक का थ्रेशोल्ड रखना है। उसके बाद है सोल्ड इंडिविजुअली। अगर आप चाहते हैं कि ये प्रोडक्ट जो है वो सिर्फ सिंगल क्वांटिटी में ही सेल हो, ठीक है, एक आइटम पर ऑर्डर, ठीक है। अगर आप चाहते हैं कि एक आइटम पर ऑर्डर हो तब तो आप इसको अनेबल कर दीजिए। अगर आप चाहते हैं कि कस्टमर एक खरीदे, दस खरीदे एक ऑर्डर में, तो वो उसकी मर्जी है, तो आप इसको अनचेक छोड़ सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आता है शिपिंग। शिपिंग में आप वेट यहाँ डाल दीजिए कि मैंने किलोग्राम के अकॉर्डिंग रखा हुआ, तो मैं हाफ के जी का जो है वो वेट इसमें डाल देता हूँ, ज़ीरो पॉइंट फाइव हंड्रेड ग्राम, ठीक है। उसके बाद है डायमेंशन, तो आप डायमेंशन यहाँ आप किसी प्रोडक्ट के डाल सकते हैं, ठीक है, जो भी प्रोडक्ट आप सेल कर रहे हैं। देखो इसका यूज़ ये है कि अगर आप अपनी शिपिंग जो है वो चार्ज कर रहे हैं on the basis of weight of product and dimension of product, तो आपको बिल्कुल एक्यूरेट जो है वो यहाँ ये डायमेंशंस डालने हैं और वेट डालना है, क्योंकि उससे आपका जो है वो शिपिंग जो है बिल्कुल एक्यूरेट जो है वो कैलकुलेट होगी। अदरवाइज आपकी शिपिंग में और रेट में, प्रोडक्ट के रेट में जो है वेरिएशन आ जाएगा और आपको लॉस होगा, ठीक है। तो ये चीज़ें आपने बहुत ही समझदारी के साथ जो है वो इसको हैंडल करना है अपने स्टोर के लिए, ठीक है। और शिपिंग क्लास आ जाता है कि मैंने कौन कौन सी शिपिंग क्लास जो है मैंने बनाई हुई है अपने प्रोडक्ट के लिए, ठीक है, और मेरे को कौन सी शिपिंग क्लास के अकॉर्डिंग जो है वो शिपिंग चार्ज करनी है, तो यहाँ से मैं शिपिंग क्लास एक चूज़ कर लूँगा, ठीक है। उसके बाद आता है लिंक प्रोडक्ट। तो लिंक प्रोडक्ट में आता है कि अपसेल प्रोडक्ट क्या है, ठीक है, प्रोडक्ट के साथ में कौन कौन से प्रोडक्ट जो है वो मेरे को सेलिंग के लिए शो करने हैं। जैसे एक प्रोडक्ट मैं टी शर्ट वाला डाल रहा हूँ, तो इसके प्रोडक्ट में, इसके साथ में मुझे एक प्रोडक्ट और शो करना है सेल के लिए, ठीक है। तो मैं अपसेल प्रोडक्ट यहाँ डाल देता हूँ और क्रॉस सेल प्रोडक्ट मैं एक और डाल देता हूँ। तो इसमें डिफरेंस क्या होगा, ठीक है, अपसेल प्रोडक्ट जो है वो आपका वो डिस्प्ले होगा जहाँ पे प्रोडक्ट पेज है, ठीक है। इसके प्रोडक्ट पेज के ऊपर जो है आपको अपसेल प्रोडक्ट डिस्प्ले होगा और कार्ट पेज के ऊपर जो है आपका वो क्रॉस सेल प्रोडक्ट जो है वो डिस्प्ले होगा, ठीक है। तो लाइव एग्जांपल देख लेते हैं एक बार, मैं इसको अपडेट कर देता हूँ, ठीक है। और हम जाते हैं टी शर्ट के पेज पे, मैं इसको कर देता हूँ रिफ्रेश, ठीक है। तो यहाँ आप देख सकते हो कि आपका ना जो अपसेल प्रोडक्ट था वो यहाँ डिस्प्ले हो रहा है, ठीक है। मैं ऐड टू कार्ट कर देता हूँ इस प्रोडक्ट को, नो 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 नो, इस प्रोडक्ट को मैं ऐड टू कार्ट कर देता हूँ जो हमारा ये वाला प्रोडक्ट है, इसको मैंने ऐड टू कार्ट किया। मैं व्यू कार्ट पे जाता हूँ, ठीक है। तो देखो ये मेरा क्रॉस सेल प्रोडक्ट जो है वो यहाँ डिस्प्ले हो रहा है, आप देख रहे हैं यहाँ से ये क्रॉस सेल था मेरा प्रोडक्ट, लाइट वेट प्रोडक्ट, तो ये मेरा कार्ट पेज के ऊपर यहाँ डिस्प्ले हो रहा है, ठीक है। और ये डिस्प्ले तभी होगा जब ये वाला प्रोडक्ट कार्ट में होगा, अदरवाइज ये डिस्प्ले नहीं होगा यहाँ पे, ओके, क्योंकि ये इस प्रोडक्ट के साथ, ये जो प्रोडक्ट है वो इस प्रोडक्ट के साथ सेल पे है, ओके, क्रॉस सेल पे है। उसके बाद आता है एट्रीब्यूट्स। एट्रीब्यूट्स आप मल्टीपल एट्रीब्यूट्स जो है वो अपने प्रोडक्ट के लिए क्रिएट कर सकते हैं, जैसे साइज, कलर, ठीक है। तो यहाँ से आप कस्टम एट्रीब्यूट जो है वो प्रोडक्ट के लिए क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है। एट्रीब्यूट्स के ऊपर जो है हम ज़्यादा बात करेंगे वेरिएबल प्रोडक्ट के अंदर, ठीक है। तो बने रहिए बस हमारे साथ, ठीक है। उसके बाद जो है एडवांस प्रोडक्ट, एडवांस में हम जाते हैं।
एडवांस के अंदर आपको एक परचेज नोट देखने को मिलता है कि अगर आपको यहाँ परचेज नोट डालना है कस्टमर को आफ्टर उसके ऑर्डर कंप्लीट के बाद, जैसे thank you for your order for your order, ठीक है, तो ये परचेज नोट आप उस कस्टमर को दिखा सकते हैं आफ्टर ऑर्डर, ठीक है। मेन्यू ऑर्डर आप यहाँ से डाल सकते हैं। उसके बाद अनेबल रिव्यू, अगर आपको प्रोडक्ट के लिए रिव्यू अनेबल कर रहे हैं तो आप यहाँ से रिव्यू अनेबल कर सकते हैं, ठीक है। बिल्कुल लास्ट ऑप्शन आता है हमारे पास गेट मोर ऑप्शंस, ठीक है। गेट मोर ऑप्शंस में आपको सिर्फ एक्सटेंशंस देखने को मिल जाती है, ठीक है, जो प्रोडक्ट से रिलेटेड है, जो चेकआउट से रिलेटेड है, नेम और प्राइस से रिलेटेड है, ठीक है। तो अगर आपको इन एक्सटेंशंस के बारे में जानना है तो आप लर्न मोर पे क्लिक करके इसके बारे में जो है वो ज़्यादा नॉलेज ले सकते हैं। और अगर आपको ये बेनिफिशियल लगती हैं कि हाँ आपको इनकी ज़रूरत है तो आप इनको परचेज भी कर सकते हैं, ठीक है। अच्छा, अब ये सारा कुछ हो गया एक सिंपल प्रोडक्ट से रिलेटेड सेटिंग्स, ये हमने सारी देख ली। अच्छा, अब इसमें एक आता है वर्चुअल प्रोडक्ट और है डाउनलोडेबल प्रोडक्ट यहाँ साइड में। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं वर्चुअल प्रोडक्ट की, ठीक है। जो सर्विस हम वर्चुअल ही दे रहे हैं, ठीक है, चाहे वो सब्सक्रिप्शन है, ठीक है। तो अगर मैं वर्चुअल पे जब क्लिक करूँगा तो वहाँ से हम देखेंगे शिपिंग वाला ऑप्शन जो है वो हमारा उड़ जाता है, क्योंकि जो वर्चुअल प्रोडक्ट है उसमें शिपिंग नहीं होती, बाकी सारा कंटेंट जो है वो सेम रहेगा, सिर्फ शिपिंग वाला जो ऑप्शन है वो यहाँ से रिमूव हो जाता है जब हम वर्चुअल प्रोडक्ट क्रिएट करते हैं, ओके। और डाउनलोडेबल प्रोडक्ट, डाउनलोडेबल प्रोडक्ट के लिए मैं अलग से आगे जाके हम इसको डिस्कस करेंगे, अभी हम इसको डिस्कस नहीं करते हैं यहाँ पे, ओके। तो मैं इसको अपडेट कर देता हूँ प्रोडक्ट को, ठीक है। मैंने प्रोडक्ट अपडेट कर दिया तो हम देख सकते हैं कि क्या-क्या चेंजेस अभी हमारे प्रोडक्ट के साथ जो हुए हैं, ठीक है। तो हम इसको देख लेते हैं, शॉप पे जाता हूँ मैं, ये प्रोडक्ट मैंने ऐड किया, ओके। तो प्रोडक्ट का इमेज देखो यहाँ आ गया, इसका डिस्क्रिप्शन यहाँ आ गया, ये प्राइस आ गया, ठीक है। ये प्राइस के ऊपर टैक्स इंक्लूडिंग आया है जो शॉप के ऊपर डिस्प्ले हो रहा है मेरे पास, ठीक है। तो इसकी सेटिंग हमने जनरल सेटिंग्स के अंदर करी होगी, ठीक है। तो अगर आपको वो सेटिंग्स कैसे करते हैं देखना है तो आप पीछे मेरे वीडियो बनी हुई है YouTube Channel के ऊपर, टैक्स जो है इंक्लूडिंग या एक्सक्लूडिंग स्टोर में कैसे सेटअप करना है वो आप उसमें देख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ शॉर्ट डिस्क्रिप्शन, जो प्रोडक्ट का डिस्क्रिप्शन है शॉर्ट डिस्क्रिप्शन वो यहाँ डिस्प्ले हो रहा है। प्रोडक्ट का स्टॉक कितना है मेरे पास, हंड्रेड इन स्टॉक है, वो मेरे को यहाँ डिस्प्ले हो रहा है। और यहाँ प्रोडक्ट की क्वांटिटी मेरे को कि ए क्वांटिटी जो मेरा बाय डिफ़ॉल्ट है, अगर मेरे को इसको इंक्रीज़ करना है तो मैं उतनी इंक्रीज़ करके इसको ऐड टू कार्ट कर सकता हूँ, ठीक है। बाकी सारी चीज़ें सेम है, कैटेगरीज हो गया और टैग हो गया और डिस्क्रिप्शन, एडिशनल इन्फॉर्मेशन, वेट के अकॉर्डिंग, ठीक है, और रिव्यू। तो ये बाकी सारी चीज़ें जो है वो सेम रहेंगी प्रोडक्ट के लिए, ठीक है। अब हम बात करते हैं ग्रुप प्रोडक्ट की, ठीक है। तो अब आप देख सकते हो सिंपल प्रोडक्ट में हमारे पास ये मल्टीपल ऑप्शंस यहाँ दिख रहे थे। तो जैसे मैं ग्रुप करता हूँ तो इसमें बहुत सारे ऑप्शंस जो है वो चले जाते हैं, ठीक है। सिर्फ सबसे पहले हमारे पास रह जाता है इन्वेंट्री का, फिर लिंक्ड प्रोडक्ट का, ठीक है। तो मेरे को कौन कौन से प्रोडक्ट के साथ जो है वो इनको ग्रुप करना है, ठीक है। तो इसमें सिर्फ ध्यान देने वाली बात जो है और सेक्शन जो है वो है लिंक्ड प्रोडक्ट का, ठीक है। ग्रुप प्रोडक्ट कौन कौन से रहेंगे, मैं डाल देता हूँ लाइट वेट प्रोडक्ट, ठीक है, और एक प्रोडक्ट तो मेरे पास है ही, ठीक है। तो मैं अगर ग्रुप प्रोडक्ट, अगर मेरे को किसी प्रोडक्ट के साथ मेरे को इसको ग्रुप करना है तो मैं उस ग्रुप प्रोडक्ट को यहाँ डाल दूंगा, और अगर कोई और प्रोडक्ट है मेरे पास डालने के लिए, जैसे मैं हैवी वेट भी यहाँ डाल देता हूँ, ठीक है। तो देखो ये तीन प्रोडक्ट जो है वो ग्रुप हो जाते हैं। एक्चुअल में ग्रुप प्रोडक्ट का जो पर्पस है वो ऐसे होता है कि अगर आप एक प्रोडक्ट जो है वो डिजिटल सेल कर रहे हो, ठीक है, जैसे आपने कोई सब्सक्रिप्शन सेल किया, उसके साथ में आप उसको एक फिजिकल कॉपी किसी चीज़ की दे रहे हो, जैसे आपने मानो कोई सॉफ्टवेयर आप सेल कर रहे हो अपनी वेबसाइट के ऊपर, उसका आपने डिजिटल एक्सेस उसको दे दिया, ठीक है, बट आप उसको उस प्रोडक्ट का एक हार्ड कॉपी भी आप उसको फिजिकली आप उसको देना चाहते हो, तो वो दो चीज़, दो प्रोडक्ट आप यहाँ पे ग्रुप कर सकते हो, ठीक है। ग्रुप प्रोडक्ट का सिर्फ इतना सा पर्पस होता है आपकी WooCommerce स्टोर के लिए, ओके। अब इसमें आता है कि कैटलॉग विजिबिलिटी, ठीक है। तो क्या ये ग्रुप प्रोडक्ट जो है वो कैटेगरी कैटलॉग के शॉप पेज पे और सर्च पेज पे डिस्प्ले होगा या नहीं होगा, तो उसको आप यहाँ से हिडन भी कर सकते हैं या डिस्प्ले करा सकते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। उसके बाद हम जाते हैं एक्सटर्नल एंड एफिलिएट प्रोडक्ट के ऊपर, ठीक है। अब इस प्रोडक्ट में भी हमारे पास मल्टीपल ऑप्शंस आते हैं। तो एक्सटर्नल और एफिलिएट प्रोडक्ट्स क्या होते हैं, जैसे आपने एफिलिएट मार्केटिंग का बा, के बारे में सुना होगा, जैसे अगर आपको आपको अमेज़न के प्रोडक्ट आपके वेबसाइट के ऊपर बेचने, अली एक्सप्रेस के प्रोडक्ट्स आपको अपनी वेबसाइट के ऊपर बेचने हैं एज ए एफिलिएट प्रोडक्ट, ठीक है, कि वो प्रोडक्ट डिस्प्ले तो आपकी वेबसाइट के ऊपर हो, बट जब कोई उसको परचेज करना चाहे तो वो उस प्रोडक्ट की ओरिजिनल वेबसाइट पे चल जाए, चाहे वो अमेज़न है, चाहे फ्लिपकार्ट है, चाहे जो भी है, ठीक है। तो वो आप कैसे करोगे, तो उसमें आपको कहना है जनरल प्रोडक्ट है आपके पास, तो जनरल सेटिंग्स में आपको प्रोडक्ट का यूआरएल डालना है जहां और जौन सी वेबसाइट से आपने वो प्रोडक्ट कॉपी किया, ठीक है, उस प्रोडक्ट का यूआरएल आप यहाँ डालेंगे, ठीक है। अब बटन टेक्स्ट आप यहाँ डालेंगे बाय प्रोडक्ट का, या कुछ भी बटन टेक्स्ट आप यहाँ पे डाल सकते हो, ठीक है। बाय डिफॉल्ट जो प्रोडक्ट आपके WooCommerce स्टोर के होते हैं उसमें तो ऐड टू कार्ट का जो टेक्स्ट होता है, बटन टेक्स्ट जो बाय डिफॉल्ट रहता है, बट जब एफिलिएट प्रोडक्ट आप बनाते हो तो उसमें आप कस्टम टेक्स्ट जो है वो डाल सकते हो, चाहे वो बाय प्रोडक्ट का रहेगा, चाहे वो बाय नाउ रहेगा, चाहे वो शॉप नाउ, वो आप अपनी मर्जी से डाल सकते हो, ठीक है।
रेगुलर प्राइस आपको प्रोडक्ट के अकॉर्डिंग आप यहाँ ऐड कर दोगे, ठीक है। सेल प्राइस भी आप यहाँ ऐड कर दोगे, वो टैक्सेबल है, स्टैंडर्ड है, वो सारी सेटिंग्स हमने पीछे डिस्कस करी कैसे होता है, ठीक है। इन्वेंट्रीज ये हमें मैनेज करने की ज़रूरत नहीं होती क्योंकि हम एफिलिएट प्रोडक्ट जब हम बना रहे हैं तो ये सारी इन्वेंट्रीज और ये सारी चीज़ें जो है वो थर्ड पार्टी वेबसाइट जो हम यूज़ कर रहे हैं एफिलिएट प्रोडक्ट के लिए वो उनकी हेडेक है, तो इसमें हम यहाँ कुछ भी मैनेज नहीं करेंगे। आप लिंक प्रोडक्ट डाल सकते हो, ठीक है, पर एट्रीब्यूट्स ये सारी चीज़ें हमें डालने की ज़रूरत वो नहीं होती है, ठीक है। अब बिल्कुल लास्ट वाला जो ऑप्शन आता है वो है वेरिएबल प्रोडक्ट, ठीक है। अब वेरिएबल प्रोडक्ट्स में कुछ सेटिंग्स हमारे पास चेंज होती हैं और न्यू सेटिंग्स जो हमारे पास देखने को मिलती हैं वो है वेरिएशंस। अब वेरिएशंस कैसे होता है, ठीक है। जनरल हमने सीखा कैसे होता है, इन्वेंट्री हमने डिस्कस कर लिया, शिपिंग हमने डिस्कस कर लिया, लिंक प्रोडक्ट हमने डिस्कस कर लिया, ठीक है, तो एट्रीब्यूट्स हमने डिस्कस कर लिया, पर अब आई बारी वेरिएशंस की, ठीक है। तो यहाँ से आपको वेरिएशन बनाने होते हैं, पर वेरिएशन के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है एट्रीब्यूट्स, ठीक है। तो एट्रीब्यूट्स हम पहले यहाँ से बना देंगे, ठीक है। तो मैं एट्रीब्यूट्स के लिए क्लिक करता हूँ और एट्रीब्यूट्स आप यहाँ से जाके डायरेक्ट भी बना सकते हैं। जैसे एट्रीब्यूट आप जाएंगे तो वहाँ से आप एट्रीब्यूट बना दीजिए और उसके लिए कुछ टर्म्स आप यहाँ से क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है। तो कस्टम एट्रीब्यूट्स अगर मेरे को यहाँ से बनाना है तो कस्टम एट्रीब्यूट मैं बनाता हूँ, जैसे मैं कलर के नाम से एक एट्रीब्यूट बना देता हूँ और उसके अंदर मैं बहुत सारी वैल्यूज़ में डाल देता हूँ कि ब्लैक कलर, वाइट, ये वो, है ना। या मेरे पास एट्रीब्यूट्स ऑलरेडी बना हुआ है, जैसे साइज़ का एट्रीब्यूट मैंने पिछली वीडियोस में बनाया था जहाँ पे मैंने आपको कैटेगरी टैग और एट्रीब्यूट्स डिस्कस किए थे, ठीक है। तो मैं साइज़ का एट्रीब्यूट वहाँ से चूज़ कर लेता हूँ और उसको मैं ऐड कर देता हूँ, ठीक है। ये वाला मैं रिमूव कर देता हूँ, ओके। तो, तो आप देख सकते हो कि साइज़ का जो है एट्रीब्यूट यहाँ पे ऐड हो गया है। अब मुझे उस एट्रीब्यूट के अंदर जो मैंने टर्म्स डाली थी वो टर्म्स मेरे को यहाँ ऐड करनी है, तो मैं कैसे करूँगा, मैं सिलेक्ट ऑल पे क्लिक करूँगा तो वो टर्म्स जो है वो ऑटोमेटिकली यहाँ पे ऐड हो जाएंगी, ठीक है। अब मुझे क्या करना है, तो मैं इस ऑप्शन को साथ में टिक करूँगा, ओके, तभी जो है वो ये एट्रीब्यूट और इसकी टर्म्स जो है वो वेरिएशन प्रोडक्ट के लिए यूज़ होंगी, ठीक है, वेरिएबल प्रोडक्ट के लिए यूज़ होंगी। तो मैं यूज्ड एज वेरिएशन करता हूँ, सेव कर देता हूँ एट्रीब्यूट को, ठीक है। साइज वाला एट्रीब्यूट जो है वो सेव हो गया। अब मैं वेरिएशन पे जाता हूँ, तो अब आप देख सकते हो कि वेरिएशन करो, कैसे आपको वेरिएशन ऐड करनी है, ठीक है। तो ऐड वेरिएशन आप मैनुअली आपको करनी पड़ेगी, गो पे आप क्लिक करोगे। अगर वेरिएशन आपको क्रिएट करनी है फ्रॉम ऑल एट्रीब्यूट्स जो हमने एट्रीब्यूट बनाए, ठीक है, तो मैं इसको क्लिक करता हूँ और मैं गो पे क्लिक करता हूँ, ओके।
देखो तीन वेरिएशन जो है वो ऐड होगी, लार्ज, मीडियम और स्मॉल, ठीक है। अब इसमें क्या ऑप्शन हमें देखने को मिलता है एक्स्ट्रा, तो जैसे मैं स्मॉल पे जाता हूँ तो इसमें मेरे को एस क्यू यहाँ डालने को मिलता है, जो हमने सिंपल प्रोडक्ट में जो चीज़ें हमने देखी थी वो हमें यहाँ सारी ऑप्शन अब वेरिएशन के अंदर जो है वो देखने को मिल रही है, ठीक है। जैसे एस के यू हम यहाँ से डाल सकते हैं। स्मॉल प्रोडक्ट अगर ये कलर वाइज होता, ठीक है, अभी ये तो साइज वाइज है, अगर आप कलर वाइज बनाते हैं जैसे ब्लैक, वाइट और रेड, ऐसे करके अगर आप टी शर्ट्स के लिए वेरिएशन बनाते हैं तो आप उसके लिए एक अलग से थंबनेल आप चूज़ कर सकते हैं। जैसे कोई ब्लैक कलर पे जाएगा तो उसको ब्लैक कलर की टी शर्ट दिखेगी, रेड पे जाएगा तो रेड कलर की दिखेगी, वाइट पे जाएगा तो वाइट कलर की दिखेगी, ठीक है। तो ऐसे करके भी आप इसको सेटअप कर सकते हैं, ठीक है। पर्पज़ ही वैसे ये सिर्फ कलर के लिए पर्पज़ है इस थंबनेल इमेज का, क्योंकि अगर साइज़ में मैं आ, कौन सी टी शर्ट कौन से साइज़ की डाल रहा हूँ इससे तो पता नहीं लगेगा, ठीक है। पर आप यहाँ से अपलोड कर सकते हैं इमेज, तो स्मॉल के लिए मैं यहाँ से एक इमेज, इमेज अपलोड कर दूंगा, ओके, डिफरेंट इमेज अपलोड कर दूंगा। उसके बाद जो जाता हूँ मैं, डाउनलोडेबल रहेगा मेरा प्रोडक्ट या वर्चुअल रहेगा, या स्टॉक मैनेज करने का ऑप्शन भी मैं यहाँ से अनेबल कर सकता हूँ। उसके बाद मैं रेगुलर प्राइस डालूंगा उस प्रोडक्ट के लिए, सेल प्राइस डालूंगा, स्टॉक क्वांटिटी डालूंगा, ठीक है, बैक ऑर्डर्स अलाउ करने हैं नहीं करने, ठीक है। ये सारी सेटिंग्स हमने सिंपल प्रोडक्ट्स के अंदर करी है, ठीक है। लो स्टॉक थ्रेशोल्ड, ठीक है, शिपिंग क्लास, टैक्स क्लास, ये सारी चीज़ें जो सेम रहेंगी सिंपल प्रोडक्ट के जैसे, ठीक है। पर इसमें क्या होता है कि आप मल्टीपल ऑप्शंस जो है वो क्रिएट कर सकते हैं। मैं आपको एक चीज़ जो है वो मैं क्रिएट करके दिखा देता हूँ, ठीक है। मैनेज मैं हटा देता हूँ, रेगुलर प्राइस मैंने डाल दिया इसमें फोर फोर्टी फोर, ठीक है। मीडियम में मैं रेगुलर प्राइस डाल देता हूँ ट्रिपल ए ट्रिपल फाइव, ठीक है। और जो लार्ज है उसमें मैं प्राइस डाल देता हूँ आपका फाइव ट्रिपल नाइन, ओके, ठीक है। और मैं इसको कर देता हूँ सेव, कहाँ से सेव चेंजेस यहाँ से मैंने कर दिए, ठीक है। और मैंने प्रोडक्ट को कर दिया अपडेट। तो अब हम देखेंगे कि क्या चेंजेस जो हैं वो हमें वेरिएबल प्रोडक्ट्स के अंदर देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो देखो अब हमारे पास एक साइज करके जो है यहाँ एक वेरिएबल एट्रीब्यूट जो है वो हमें डिस्प्ले होता है, उसके अंदर हमें ऑप्शंस देखने को मिलते हैं कि लार्ज प्रोडक्ट हमें ऑर्डर करना है, ठीक है। उसी के साथ जो है वो प्राइस भी चेंज हो रहा है। अगर मैं मीडियम चूज करता हूँ तो ये प्राइस देखो कम हो गया, स्मॉल करता हूँ तो ये प्राइस और कम हो गया, ठीक है। तो इस तरीके से जो है वो वेरिएबल प्रोडक्ट्स को यूज़ किया जाता है मल्टीपल ऑप्शंस डिस्प्ले कराने के लिए एक ही प्रोडक्ट के अंडर में, ओके।
ठीक है, तो वेरिएबल प्रोडक्ट भी हमने डिस्कस कर लिया कंप्लीट। आपको मेरे ख्याल से सारे डाउट्स जो है वो क्लियर होंगे वेरिएबल प्रोडक्ट से रिलेटेड। अब जो है मैं डाउनलोडेबल प्रोडक्ट की बात कर लेता हूँ, ठीक है, और उसके साथ हम वीडियो को ख़त्म करेंगे, ठीक है। तो डाउनलोडेबल प्रोडक्ट में क्या होता है, ठीक है, इसमें सब कुछ सेम है, प्राइस आप डालो, सेल प्राइस डालो, पर डाउनलोडेबल में जो है वो डाउनलोड फाइल आप लगा सकते हो। यहाँ फाइल का नाम आप दे दोगे कुछ भी, जैसे सॉफ्टवेयर का नाम मैंने दे दिया और उसका डाउनलोडिंग लिंक मैं यहाँ डाल सकता हूँ, ठीक है। ये सॉफ्टवेयर की फाइल का यूआरएल एक्सटर्नल भी हो सकता है, इंटरनल भी हो सकता है। अगर जैसे ये फाइल मैंने अपने सर्वर पे अपलोड करी हुई है, अपने Wordpress के अंदर मैंने अगर इस फाइल को अपलोड किया है तो वहाँ से मैं उसका यूआरएल कॉपी करके यहाँ डाल सकता हूँ, ठीक है। या मैं चूज़ कर सकता हूँ डायरेक्ट यहाँ से जाके ये फाइल मैं चूज़ कर सकता हूँ, ओके। या मैं एक्सटर्नल फाइल का लिंक डाल सकता हूँ, किसी और वेबसाइट से मैं लिंक यहाँ पे डाल सकता हूँ, जिससे जो है वो यूज़र डायरेक्टली आके यहाँ से फाइल डाउनलोड कर लेगा, ओके। तो डाउनलोडेबल फाइल में सिर्फ ये ऑप्शंस जो हैं वो डिफरेंट होते हैं। उसमें सिर्फ डाउनलोड लिमिट आप डाल सकते हो कि कितनी बार जो है यूज़र इस फाइल को डाउनलोड कर सके ऑर्डर करने के बाद, 5 बार, 10 बार या अनलिमिटेड टाइम, ठीक है। अनलिमिटेड टाइम अगर आपको करना है तो आप यहाँ पे कोई वैल्यू नहीं डालेंगे, ठीक है। अगर डाउनलोडिंग की एक्सपायरी डेट आपको डालनी है तो आप एक्सपायरी डेट डाल सकते हैं, ओके, कि ये कभी ना एक्सपायर हो तो आप इसमें कुछ नहीं डालेंगे। अगर ये 10 दिन बाद, 15 दिन बाद जैसे आपको इसको एक्सपायर करना है, फाइल लिंक्स जो डाउनलोडिंग के आप दे रहे हो वो एक्सपायर हो जाए इतने टाइम के बाद, तो आप उसको यहाँ पे वो डेज मेंशन यहाँ पे कर सकते हो, ठीक है। और बाकी टैक्स स्टेटस और टैक्स क्लास जो हमने ऑलरेडी जो है वो डिस्कस किया हुआ है, ठीक है। तो इसी के साथ जो है हम प्रोडक्ट को अपडेट कर देते हैं। तो इसी के साथ जो है वो पूरी वीडियो ख़त्म होती है और इस वीडियो में हमने सीखा कि हम सिंपल प्रोडक्ट कैसे बनाते हैं, ग्रुप्ड कैसे बनाते हैं, एक्सटर्नल और एफिलिएट प्रोडक्ट हम कैसे क्रिएट करते हैं, वेरिएबल प्रोडक्ट्स हम कैसे बनाते हैं, डाउनलोडेबल या वर्चुअल प्रोडक्ट हम कैसे क्रिएट करते हैं। ये सारा कुछ जो है हमने इस वीडियो में सीखा है। अगर आपको किसी टॉपिक से रिलेटेड जो इस वीडियो में मैंने बताया उससे रिलेटेड अगर आपको कोई डाउट रह गया हो तो आप मेरे को Comment करके पूछ सकते हैं, मैं आपके कमेंट्स का रिप्लाई ज़रूर दूंगा, ठीक है। तो मिलते हैं आप नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much for watching. और मेरे YouTube Channel को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को लाइक शेयर एंड Comment करना मत भूलना। Thank you so much for watching.